तो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप देख रहे हैं हमारा channel unlock tech. मेरा नाम है विवेक भारद्वाज। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक video जो कि ज़्यादातर mobile यूज़र्स को परेशान करता है कि अपने phone में से एक से ज़्यादा ईमेल आईडी हम चला रहे हों या एक ही ईमेल आईडी हो तो उसको हम लॉग आउट कैसे करें, क्योंकि जीमेल में लॉग आउट का ऑप्शन आता नहीं है और उसमें कुछ सेटिंग्स के अंदर हमें जाकर डिवाइस को लॉग आउट करना होता है। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये video बहुत हेल्पफुल होने वाला होगा और आप कमेंट के माध्यम से ही मुझे बता सकते हैं कि आपको ईमेल से या mobile से जुड़ी हुई कौन सी वीडियोस आगे चाहिए। आइए शुरू करते हैं आज का video. हम लेकर चलेंगे आपको हमारे जीमेल एप्लीकेशन पर। जीमेल एप्लीकेशन पर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये मेरी तीन आइडियाँ चल रही हैं, ये आइडिया हैं। इसके बाद मैं आपको इस आईडी पर ये तीन लाइंस पर क्लिक करके दिखा दूं। आप यहाँ देख सकते हैं all inboxes, primary, social, promotions, labels, schedule, calendar, contact, settings, outbox, draft, email, spam, trash. लेकिन यहाँ पर कहीं भी लॉग आउट का ऑप्शन नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ कहीं भी लॉग आउट नहीं लिखा हुआ है। आप सेटिंग्स पर जाएंगे, सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जनरल सेटिंग्स मिलेंगी, आपको मेरे तीनों ईमेल आईडीज़ मिलेंगी, ऐड अकाउंट्स मिलेगा। अब हम आपको यहीं पर बता देते हैं कि यहाँ से दो तरीके कैसे हैं। एक तो आप यहाँ तीन डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ जो आपको दिख रहा है राइट टॉप में, और मैनेज अकाउंट पर जाएंगे। मैनेज अकाउंट पर जाने के बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ मेरे phone के अकाउंट सिंक्रोनाइज है। इसके बाद आप ये मेरी तीन आइडियाँ हैं। अगर मैं ऐड कोई अनदर अकाउंट ऐड करना चाहता हूँ तो वो भी कर सकता हूँ। जैसे कि मैं आपको यहाँ फर्स्ट पर दिखाता हूँ, पहली आईडी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा आ रहा है कि ये मेरी आईडी कितने डिवाइसेस, कितने एप्लीकेशन से एसोसिएटेड है। Calendar, contact, docs, drive, Gmail, Google calendar, Google fit data, people detail, sheet, task in calendar. यहाँ पर देखिए लिखा आ रहा है delete account, सिंक्रोनस अकाउंट। तो जैसे ही हम यहाँ delete account पर क्लिक करेंगे तो मेरी ईमेल आईडी यहाँ से इस phone से परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। आइए मैं आपको दूसरी आईडी डिलीट करके दिखाऊंगा यहाँ पर। और इससे पहले मैं एक ऑप्शन और दिखाऊंगा। हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं जो ये फ़ोटो आपको दिख रही है राइट टॉप पर, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर manage accounts on this device लिखा हुआ है। Manage accounts on this device पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद भी देखिए वही सेम विंडो ओपन हो गई है जो अभी मैंने पहले ओपन की थी। अब हम मैं जो भी आईडी यहाँ से डिलीट करना है उस पर हम क्लिक करेंगे। मैं ये बीच वाली जो सेकंड आईडी है इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ delete account पर क्लिक करूँगा। delete account पर क्लिक करते ही यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज आएगा, contacts, emails and other data related to this account will be deleted. हम ओके पर क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक करते से ही आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी सेकंड वाली जो आईडी थी वो परमानेंटली यहाँ से लॉग आउट हो गई है। अभी हम बैक करके आएंगे तो यहाँ फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं वो तीसरी आईडी यहाँ पर शो नहीं हो रही है, जो आईडी यहाँ पर शो होनी थी। इसके बाद अगर हमें वो आईडी दोबारा से ऐड करनी है तो हम ऐड अनदर अकाउंट पर जाएंगे, गूगल पर क्लिक करेंगे। गूगल यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा चेकिंग इन्फो का। इसके बाद जो है हम यहाँ से उस आईडी को दोबारा से लॉगिन कर सकते हैं। देखिए ये पैनल आ गया, यहाँ से हम दोबारा लॉगिन कर सकते हैं। तो ये एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो था और बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों को ये वीडियो, क्योंकि अक्सर हमें ये प्रॉब्लम आती है जब हम डेस्कटॉप पर लैपटॉप पर चलाते हैं तो वहाँ पर हमें लॉग आउट का ऑप्शन ईजिली दिख जाता है, लेकिन mobile में जब हम इसको यूज़ करते हैं तो हमें थोड़ी सी परेशानी आती है। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो चैनल को subscribe kijiye, video को like kijiye, शेयर कीजिए। मेरा नाम है विवेक भारद्वाज। Thank you.